यदि आपकी संतान का पढ़ाई में मन नहीं लगता, इसके अलावा ऐसे लोग जो राइटिंग प्रोफेशन में हैं, जो कुछ अच्छे लेखक बनना चाहते हैं लेकिन उतना अच्छा नहीं लिख पा रहे हैं, उनके लिए पूर्णिमा के दिन करने वाला एक दिव्य प्रयोग बता रही हूँ। इसको आप किसी भी पूर्णिमा के दिन कर सकते हैं। और इसमें आपको क्या करना है, ब्राह्मी का रस लेना है और कपिला गाय का घी लेना है। इन दोनों को मिक्स करके आपको एक कांसे की थाली लेनी है और उस कांसे की थाली पर आपको ओम सरस्वती नमः लिखना है इन चीज़ों से। और इसके बाद आपको अष्टगंध की स्याही लेनी है और उससे उसको भी एक कागज़ पर लिख लेना है और एक मंत्र लिखना है। मैं मंत्र आपको बताने जा रही हूँ। इस मंत्र को अष्टगंध की स्याही से आप एक कागज़ पर लिख लीजिए और उस थाली के समीप आप इसको रख दीजिए। आइए बताती हूँ मंत्र कौन सा है। ओम ह्रीम श्रीम क्लीम ब्लूम वद वद वागवादिनी। ये मंत्र आपको लिख लेना है। ये थाली रात भर आपको चंद्रमा के प्रकाश में छोड़ देनी है। प्रातःकाल जो थाली पर आपने घी और ब्राह्मी के रस से जो लिखा था, उसके बाद में उसको आपको सुबह अपनी जिह्वा पर रख देना है, फिंगर से, इंडेक्स फिंगर से लेकर हल्का सा टच कर देना है अपनी जिह्वा से। और जो कागज़ पर यंत्र लिखा है उसको सदैव अपने विद्या स्थल पर रखें, जहाँ पर बैठकर आप पढ़ाई करते हैं वहाँ पर उसको या तो फ्रेम करवा के रखवा लें या फिर वैसे ही रख दें आप। ऐसा करने से शिक्षा के क्षेत्र में सफलता मिलने लगेगी, माँ सरस्वती की कृपा प्राप्त होने लगेगी और जिनका मन पढ़ाई में नहीं लगता है उनका मन भी पढ़ाई में लगने लगेगा। लेकिन इसके साथ साथ घर के उन दोषों को भी दूर करने की कोशिश करें जिसकी वजह से पढ़ाई में बाधा आती है। आपके घर में अगर आए दिन पार्टियां होती हैं, आए दिन दिन भर टीवी चलता रहता है, दिन भर गेम खेलते रहते हैं, तो फिर बात नहीं बनेगी। इन सब चीज़ों को भी छोड़ना पड़ेगा।